नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। दोस्तों एक बार फिर आपके लिए एक और नई जानकारी लेकर आपके सामने हाजिर हो चुके हैं। यदि दोस्तों आप किसी भी पेंशन का लाभ ले रहे हैं सरकार द्वारा, तो यह जानकारी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। जैसे कि दोस्तों आप नोटिफिकेशन में देख पा रहे हैं, पेंशनर्स के लिए एक बुरी खबर, इन लोगों की अटक सकती है पेंशन। अब दोस्तों कौन से वह पेंशन है और किस कारण की वजह से इनकी यहाँ पर पेंशन अटक सकती है, क्या कारण है? दोस्तों रुकी हुई जो आपकी पेंशन है आपके खाते में वह भी नहीं ट्रांसफ़र की जाएगी। चाहे दोस्तों आप दिव्यांग व्यक्ति हो, vidhwa pension धारक हो, बुजुर्ग पेंशन धारक हो, किसी का भी अगर आप पेंशन धारक हैं, किसी भी पेंशन का लाभ ले रहे हैं तो आपके खाते में यह पेंशन नहीं आएगी। अब दोस्तों क्या कारण है और क्यों आपकी पेंशन अटक सकती है, संपूर्ण जानकारी आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा तभी जानकारी आप अच्छे से जान पाएंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सा निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सकें। चलिए दोस्तों अब हम यहाँ पर वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं और आपको सभी जानकारी डिटेल वाइज में बताते हैं। अगर आप एक पेंशन धारक हैं और सरकार से किसी भी पेंशन का लाभ प्राप्त कर रहे हैं, जैसे कि divyang pension योजना, वृद्धावस्था पेंशन योजना, vidhwa pension योजना, कुष्ठ रो-, रोग से पीड़ित पेंशन योजना या फिर दोस्तों तलाकशुदा पेंशन योजना, अगर आप इनमें से किसी भी एक पेंशन का आवेदन करके लाभ प्राप्त कर रहे हैं सरकार द्वारा, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस बार भी सरकार की तरफ से सभी पेंशन लाभार्थियों को बढ़ाकर पेंशन दी जाएगी। पेंशन लाभार्थियों को जो पेंशन मिल रही है वह दोस्तों पाँच सौ रुपये प्रति माह पहले दिए जाते थे, लेकिन अब इसे बढ़ाकर यहाँ पर एक हज़ार रुपये प्रति माह कर दिया गया है। यानी कि जो अब आपको तिमाही पेंशन मिलेगी वह दोस्तों तीन हज़ार रुपये दिए जाएंगे, सभी पेंशन लाभार्थियों को दिए जाएंगे। अब दोस्तों आपको बताते हैं किन कारणों की वजह से पेंशन लाभार्थियों की पेंशन अटक सकती है और हो सकता है कि हमेशा के लिए यहाँ पर कुछ पेंशन लाभार्थियों की पेंशन रद्द कर दी जाए, निरस्त कर दी जाए। जिन पेंशन लाभार्थियों ने अभी तक अपनी पेंशन का ई के वाई सी नहीं कराया है, ऐसे पेंशन लाभार्थियों के खाते में पैसा नहीं भेजा जाएगा। दोस्तों यह एक सबसे बड़ा कारण है कि जिन लाभार्थियों ने यह कार्य नहीं कराया उनकी पेंशन नहीं भेजी जाएगी उनके बैंक खाते में। ई के वाई सी कैसे कराना है, आपका आधार कार्ड और मोबाइल नंबर, यह दोनों दस्तावेज आपके पास होने चाहिए और आप किसी भी नज़दीकी सी एस सी सेंटर पर जाकर, यानी कि कॉमन सर्विस सेंटर पर जाकर आप यह कार्य अपना पूरा करा सकते हैं। दोस्तों सभी पेंशन लाभार्थी के लिए अनिवार्य है, चाहे वह वृद्धावस्था पेंशन हो, divyang pension धारक हो या फिर दोस्तों यहाँ पर कुष्ठ रोग पेंशन धारक हो, तलाकशुदा पेंशन धारक हो। कहने का तात्पर्य है अगर आप किसी भी पेंशन का लाभ ले रहे हैं तो ये आपके लिए अनिवार्य है। अब दूसरा क्या कारण है वह आप यहाँ पर जान लीजिए। जिन व्यक्तियों ने अभी तक यह महत्वपूर्ण दस्तावेज अपने बैंक खाते में जमा नहीं कराए हैं, लिंक नहीं कराए हैं, तो उन्हें भी पेंशन का लाभ नहीं प्राप्त होगा। दोस्तों यह इसलिए ज़रूरी हो जाता है ताकि सरकार आपके बैंक खाते की यहाँ पर जो जानकारी है उसे अप्रूवल दे सके। जब तक आपके खाते को सरकार द्वारा अप्रूवल नहीं मिलेगा तो दोस्तों आपके खाते की सरकार को जानकारी नहीं होगी, और जब तक आपके खाते की सरकार को जानकारी नहीं होगी तो वह आपके खाते में कैसे पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसलिए दोस्तों आपको आपका आधार कार्ड, मोबाइल नंबर और पैन कार्ड, यह तीनों दस्तावेज आपको अपने बैंक में ले जाकर जमा कर देने हैं। दोस्तों जमा कर देने के बाद आपके बैंक का सत्यापन हो जाएगा। सत्यापन हो जाने के बाद दोस्तों आपके खाते में जो भी पेंशन है वह यहाँ पर ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। दोस्तों दो कारण हमने अपने आपको यहाँ पर बता दिया है पेंशन ना आने के, पेंशन अटकने के। अब दोस्तों तीसरा क्या कारण है पेंशन अटकने का, यह भी आप यहाँ पर जान लीजिए। जिन पेंशन लाभार्थियों के फॉर्म में गलतियाँ हो रही हैं लेकिन उन्हें मालूम नहीं है, ऐसे ही आवेदन कर दिया है, तो यहाँ पर सबसे बड़ा कारण है ऐसे पेंशन लाभार्थियों के आवेदन में गलतियों का, जिसकी वजह से पेंशन उनके खाते में नहीं आ पाएगी। दोस्तों वे तो सोच रहे हैं कि हमने तो आवेदन कर दिया लेकिन अभी हमें एक भी यहाँ पर पेंशन का लाभ नहीं मिल रहा है। अब दोस्तों लाभ कैसे मिलेगा जब पहले ही आपसे यहाँ पर गलतियाँ हो चुकी हैं। जिन पेंशन लाभार्थियों के दस्तावेजों में आवेदन फॉर्म में छोटी-छोटी गलतियाँ हो रही हैं, नाम में, मात्राओं में, दस्तावेजों में उनका आवेदन पूर्ण नहीं माना गया है। इसी दोस्तों यहाँ पर आपका अर्ध आवेदन आप इसे कह सकते हैं, यानी कि जो आपका आवेदन है वह आधा भरा हुआ है, उसे पूरा नहीं हो गया है, क्योंकि दोस्तों गलतियां हो गई है, इसलिए दोस्तों यहाँ पर अपूर्ण आपका फॉर्म यहाँ पर भरा गया है, यानी कि न तो वह पूरा आवेदन हो, हो पाया है और ना ही दोस्तों यहाँ पर आधा हो पाया है, बीच में ही अटक गया है। अगर ऐसा आपके साथ भी हो रहा है तो आपको जल्द से जल्द अपना आवेदन रद्द कराना होगा। सबसे पहले दोस्तों आपको ये कार्य कर लेना है। रद्द करा देने के बाद एक बार फिर से दस्तावेज में सुधार करने के बाद दोबारा आवेदन आपको करना होगा। ऐसे करने से आपकी पेंशन बन जाएगी और आप लाभ प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों हमने यहाँ पर आपको कारण बता दिए हैं और तरीका भी हमने यहाँ पर आपको बता दिया है कि कैसे जो आपकी पेंशन है वह अटकने से बच सकती है और आप अपने खाते में सरकार द्वारा पेंशन का लाभ प्राप्त कर सकते हैं। यदि जानकारी को लेकर आपके मन में अभी भी कोई सवाल है, कोई डाउट है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर हमसे पूछ सकते हैं, आपके सभी सवाल का जवाब दिया जाएगा। यदि दोस्तों आपको हमारी दी हुई जानकारी थोड़ी सी भी पसंद आई है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है, जिससे हम प्रेरित होते हैं आपके लिए नई नई जानकारी लाने के लिए। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।